नमस्कार आदाव मैं निशान गोस्वामे डायक्टर इन्फोर्स क्रूप आप सभी सेविल इंजिनियर्स का रिन्फोर्स के डिटल प्लेट फॉर्म पे फिर से हादिक स्वागत करता हूँ आज की सेशन में हम लो ब्रीज बनानी का क्या प्रोसीजर होता है कैसे हम लोग ब्रीज स्टेप बाइ स्टेप कंस्ट्रक्ट करते हैं वो आज की सेशन में हम लोग देखने जा रहे हैं ब्रिज कई परकार के होते हैं जैसे कि हमें पता है road bridge flyover, footover bridge, river bridge, sea bridge, कई परकार के bridge हमारे construction industry में होते हैं इन में से एक road bridge हम लोग आज देखेंगे, आज के session में देखेंगे कि उसको बनाने की प्रकिरिया क्या है, क्या step by step procedure होता है आज का सेशन जो है ये थोड़ी से लंबी जरूर होगी लेकिन आसा करता हूँ आप इस सेशन के लाश तक जरूर बने रहेंगे उमीद करता हूँ कि ये सेशन आपको अच्छे से समझ में आएगा और काफी महत्पून होगा तो आए हमारे साथ चलते हैं ब्रिज बनानी के परकिरिया देखेंगे step by step procedure देखेंगे कि ब्रिज कैसे बनाते हैं स्टार्ट करते हैं जैसे कि मैं बताऊना चाहूँगा कि ब्रिज कोई भी construction industry में कोई भी project आप देख लो तो वहाँ पे दो drawing बहुत important होता है एक होता है layout plan और दूसरी drawing होती है structure drawing structure drawing क्यों important होता है क्योंकि इसमें सारी reinforcement detail दी होती है इसमें सारी reinforcement detail दी होती है जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे reinforcement detail दी होई है कि यह pile है pile की जो depth है यहाँ पे depth दी होई है और ये pile की depth कितनी होगी इस depth के हिसाब से हम लोग अपने side पे boring करते हैं तो boring करने की परकिरिया क्या होती है कैसे procedure होती है क्या परकिरिया हम लोग किस procedure से जाएंगे तो boring अच्छे धंग से होगी और ये सारे reinforcement detail हम लारे लिए important इसलिए हो जाता है जब हम लोग boring करने के बाद जब boring hole में reinforcement cage डालेंगे जाल डालेंगे तो किस diameter का यूज करना है कैसे banding करना है कैसे banding करना है ये सारे चीज structure drawing के लिए important हो जाता है bridge में bridge जैसे कि हमें पता है foundation से लेके उपर तक सारा RCC member होता है तो structure drawing अपने आप में बहुत important है और layout plan layout plan के हिसाब से हम लोग marking करते हैं site पे और marking के बाद हमारा next procedure आपका boring start होता है अब जैसे देखेंगे यहाँ पे हमारा pile cap की भी drawing दी हुई है peers की भी drawing दी हुई है और आपका उपर के girder की भी drawing दी हुई है यह सारे drawings इसलिए important है क्योंकि इसमें सारे reinforcement दिया होता है still की arrangement दी होती है कि कैसे हमें still fixing करना है अपने pile cap पे, pier पे और pile foundation पे तो start करते हैं इस video के साथ देखें हमारा boring कैसे हो रहा है pile की boring कैसे हो रही है यह जो machine है यह जो है इसको हम लोग अगर boring machine बोलते हैं अगर boring machine अब यहां पर देखिए यह डाला जा रहा है इसको solid casing बोलते हैं इसलिए डाला जाता है ताकि जो भी hard particles है जैसे hard particles क्या होती है आपको मैं बताना चाहूंगे यहां पे यहां पे कुछ portion पे न कुछ depth पे आपके यह casing solid casing डाल देते हैं solid casing डाल देते हैं ताकि जो हमारे नीचे से जो strong आपके बहुत hard particles जैसे stone निकल के आ रहा है या आपके बड़े-बड़े पथल आ रहे हैं या आपके stone आ रहे हैं तो वो damage ना करें वो जो boring hole हुआ है जैसे सब कुछ ये boring hole हुआ है तो इसको न डैमेज ना करें क्योंकि stone जब आएगा तो इसको damage कर सकता है तो हमारा जो diameter है वो हमारा fall हो जाएगा, वो हमारा disturb हो जाएगा तो ये जो diameter है ये maintain रहे, इसलिए यहाँ पे हम लोग एक solid particles यहाँ पे casing डालते हैं यहाँ पे ऐसे, ताकि जो भी strong particles निकले, तो इसको तोड़ते हुए, मिट्टी को घसकाते हुए ना निकले इसलिए हम लोग ये use करते हैं, अब देखिए ये जो है अगर boring machine इसी को बोलते हैं, अब ये हमारा site का visualization है, आप देख सकते हैं site में हमारा कैसे boring हो रहा है, drilling हो रहा है, drilling क्यों हो रहा है, drilling इसलिए हो रहा है, ताकि एक बार जब bore हो जाए, उसके बाद से हम लोग इसमें अपना execution, core execution follow कर सके, core execution कहने का मतलब है कि इसमें reinforcement case डालें, concrete डालें और अपने procedure को फिर follow up करें तो देखें, site का visualization है, ये हमारा कैसे boring हो रहा है, ये drilling boring, आपका drilling boring pipe machine है, आप देखें, ये salary part निचे के जो आपके मिट्टी होंगे, boring hole के, उसको लाके dump कर रहा है और ये सब cutter है, इसमें जो भी आप देखेंगे, यहाँ पे cutter blade type का drilling plate लगा होता है, ये बहुत ही hard strata को निकालता है अब यहाँ पे animation के थुरू समझेंगे, animation में भी देखें, यहाँ पे same ओही procedure हो रहा है next आपको जब boring hole हो जाएगा, next boring hole होने के बाद सब को जी हमारा hole हो गया, यह हमारा boring hole हो गया अब next आप देखेंगे यहाँ पे की, यह ऐसे देख रहा है, यह pipe है, इस pipe के थुरू आपका क्या हो रहा है इस pipe के थुरू आपका यह liquid डाला जा रहा है, boring hole में liquid डाला जा रहा है इस liquid को क्यों, ये liquid को क्या बोलते हैं, क्यों डाला जा रहा है, तो इसको bentonite बोलते हैं, bentonite polymer mix, ये liquid क्या होता है, एक तरह के admixture होता है, जो boring करके निकाले हैं, मिट्टी निकाले हैं, और नीचे जो hole हो चुका है, ये जो boring hole हो चुका है, अब क्या है, यहाँ पे सोयल सब प इसके strata को मजबूत कर देता है, मतलब आप कह सकते हैं to dry the wet soil, जो भी यहाँ पे loose soil है, उसको आपका dry कर देगा, hard कर देगा, hard क्यों करना ज़रूरी है, अगर hard नहीं करेंगे, तो क्या होगा, soil यहाँ से fall हो, कि यहाँ से soil घसा घसा के नीचे गिरेगा, जब नीचे गिरेगा घसा घसा के, तो हमारा construction, हमारा execute नहीं हो सकता है, इसलिए bentonite polymer mix add mixture बनाते हैं, और उसको यहाँ से piping के थुरूर डालते हैं, तो देखिए, यही bentonite polymer mix कैसे डालते हैं, वो देखेंगे हम लो, देखिए, यह bentonite polymer mix डाला गया, अब इससे क्या हो रहा है, कि यह पूरा आपक hard starter यहाँ पे आप देखेंगे, अब देखेंगे, यही चीज में बताना चाहरा था, कि bentonite एक तरह की add mixture होता है, add mixture डालने से क्या होगा, हमारा जो भी यहाँ पे दोनों चारों तरफ से यह जो soil है, यहाँ पे जो soil है, यह soil को अपने आप में hard कर देगा, ताकि hard इसलिए कर आएगा और नीचे आएगा, इसका मतलब आप execution फदर नहीं कर सकते हैं, इसलिए कभी भी boring करते हैं, तो bentonite polyver mix, add mixture बना के, इसमें liquid के form में हम लोग tube के थूँ डालते हैं, यह डालने से क्या होगा, कि आपका जो भी आपका loose soil है, boring hole में, वो सब कुछ time के लिए hard हो जाएग next procedure चलते हैं हम लोग, अब bentonite होने के बाद आप देखेंगे, bentonite हमारा bentonite डालने से क्या होगा, इसके बाद से आप देखेंगे, यह bucket के थूँ, हम लोग एक solid particles नीचे boring hole में डालेंगे, आप देखेंगे, यहाँ पर एक solid particles आपका डाला जाएगा, यहाँ पर अब देखेंगे, solid particles डाला गया आपका, solid particles डालने के बाद, अब देखेंगे, यहाँ पर next procedure बहुत important है, bentonite polymer mix डालने के बाद, एक solid particles डाला गया नीचे, boring hole के at the bottom tip, आप बोल सकते हैं, pile bottom portions पे, bottom of the pile जो सबसे नीचे वाला जो portion है, pile का, वहाँ पे solid particles डाला गया, और उसके बाद से, एक test होता है, उस test का नाम होता है, sonic logic measurement test, यह sonic logic measurement test क्या होता है, मैं आपको बताना चाहूंगा, यह बहुत ही ultra high frequency, ultra sonic wave, आप हम लोग एक frequency के थुरू देखते हैं, कि जो भी हमारा इस boring hole में, आपका concreting होने जा रहा है, या concreting होने के बाद, जब एक बार concreting हो जाएगा, उसके बाद से हम लोग देखते हैं, कि जो निचे compaction, जो निचे concrete हुआ है, इस boring hole में, वो सही से हुआ है या नहीं हुआ है, क्योंकि हमारा boring hole में क्या होता है, कि यह तो deep foundation है, अब आदमी यहाँ पर आके तो देख नहीं सकता है, ना column column में तो आदमी up to the limit height रहता है, लेकिन यहाँ पर क्या है, limitation तो है, deep foundation है, अब इतना निचे तक तो कोई आ नहीं सकता है देखने के लिए, तो एक measurement करते हैं, sonic logic measurement test, वो test क्या होता है, वो मैं detail में बताऊंगा, उसमें क्या होता है, कि एक wire हम लोग नीचे डालते हैं, इस boring hole में डालते हैं, और transducer और receiver लगा होता है, और वो एक sonic logic device से connect होता है, तो जो भी concreting हो रहा है, वो उसके पुरा बताएगा, उस पर graphs निकल के आता है, कि इसमें concreting जो हो रहा है, इसमें honeycomb तो नहीं है, मतलों अच्छा से compaction के through हो रहा है, और दूसरा जो pile का जो dia है, वो dia तो disturbed नहीं हो रहा है, for example, 1200 mm dia of pile है, pile की जो गोलकार है, वो 1200 mm है, तो वो तो disturbed नहीं हो रहा है, वो दिखा जाता है, तो sonic logic test बहुत important होता है, जहां पे pile boring होगा, जहा आपको मैं दिखाऊंगा, visualization के through, देखिएगा कैसे हो रहा है, अब देखिए, ये bentonite का ही procedure हो रहा है, ये bentonite डाला जा रहा है, दीरे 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 ये tube के थूरू, पुरा डाला जा रहा है, उपर तक जा रहा है bentonite, आप देखिए, और ये आपका site का visualization है, यही bentonite डाला आपको sonic logic measurement test या sonic caliper measurement test, ये क्या होता है, आप देखिए, यहाँ पे wires डाला जा रहा है, यहाँ पे आपका wire डाला जा रहा है, ये ना wire है, ठीक है, और ये wire काफी high frequency ultrasonic wave निकालते हुए जाता है, और यहाँ से ये wire जो होता है, यहाँ पे एक device लगा होता है, इस device से connected होता है तो होता क्या कि ये wire छोड़ देते हैं, और उसके बाद से इसमें reinforcement डल जाएगा, और concreting हो जाएगा, और उस reinforcement से ये wire connected होता है, और sonic यहाँ पे जो device है, ये device से फिर connect होगा, और यहीं device आपको बताएगा, कि जो भी आपका concreting निचे हो रहा है, वो सही हो रहा है या नहीं हो रहा है, मतलब ज्यादा honeycomb तो नहीं हो रहा है, compactions सही है कि नहीं है, और dia और pile तो गड़बड नहीं हो रहा है, जो गोलकार maintain करना है, pile का, जो आपका dia है, वो disturb तो नहीं हो रहा है, वो irregular तो नहीं हो रहा है, तो ये sonic logic test यहीं आपको बताता है, कि निचे का जो compaction है, test बोलते हैं, बहुत ही important है, sonic logic test pile foundation में हम लोग करते हैं, ताकि निचे का compactions हमारा सही से हो सके, concreting सही से हो सके, और dia और pile throughout the pile आपका disturb नहीं हो, तो फिर आगे बढ़ते हैं, देखें, ये पूरा आपका जा रहा है wire, और आपका graph ऐसा कुछ visualization निकल के आता है, जब test होने के बाद, अब देखें, यहाँ पर concreting होना चालू हो रहा है, देखें, अब यहाँ पर क्या है, जो मैं बता रहा था आपको, कि ये reinforcement डालने के बाद, reinforcement डालने के बाद, आप य देखेंगे, कि यही wire आपका connected होता है, reinforcement से, ठीक है, और यही reinforcement आपका reinforcement से connected है, तो वो ही ultrasonic wave, अपने frequencies के हिसाब से आपको बताएगा, concreting सही हो रहा है या नहीं हो रहा है, procedure देखते हैं, detail में, देखेंगे, आप यहां से हमारा concreting हो रहा है, concreting होने के बाद, reinforcement डाल चुका है, concreting हो गया, अब यहां पर देखेंगे, यह test के बारे में बताया जा रहा है, अभी test के बारे में, अभी यहीं पर देखेंगे, यह आपका transducer और receiver, यह नीचे का, यह नीचे से connected होता है, यह नीचे का पूरा visualization ला कि इसको देगा, और यह device से connected है, यहां पर पता चलेगा, कि हमारा, जो concreting नीचे हो रहा है, वो सही हो रहा है, यह नहीं हो रहा है, तो procedure डिटेल में देखते हैं हम लोग, देखेंगे, कैसे connect हो रहा है, reinforcement से, ठीक है, और पहले से wire लगा हुआ है, इसमें यह connect हो रहा है, और यह आपका sonic logic test, यही visualization निकल के आता है, कि आपका देखेंगे, यहां पर अगर honeycomb रहेगा, यह compaction सही नहीं होगा, तो क्या होगा, यहां पर दिखा देगा आपको, यहां पर आपको visualize कर देगा, कि यहां पर सही नहीं है, यहां पर सही नहीं है, य यह आपका जो concreting हुआ है, वो सही तरीका से हुआ है, with all measurement, ठीक है, यह sonic logic test बहुत important है, next हम लोग आगे बढ़ते हैं, अब देखे, सारा test, test की परकिरिया बताया हूँ, लेकिन अब boring होने के बाद, फिर से हमारा core execution पार्ट पर आते हैं, हमारा bore हो गया pile, pile bore होने के बाद, हमने क्या किया, bentonite डाला, bentonite क्यों डाला, bentonite इसलिए डाला, ताकि जो भी loose soil है, वो hardened बने रहे हैं, निश्चे गिर के अगर गिर के आएगा, तो हमारा core execution हमारा चालू नहीं हो पाएगा, इसलिए हम लोग bentonite admixture डाले, next हमारा next procedure है, जो मैंने test बता है, वो एक अलग चीज था, कि यह चीज हम लोग test करेंगे, concreting होने के बाद, लेकिन bentonite डालने के बाद, next procedure है, कि हम लोग steel का casing डालते हैं, covering casing होता है, वो क्या गरता है, boring जो हमारा hole हुआ उसी में पूरा insert करते हैं, और manually तो possible है नहीं, mechanical hydraulic crane के थ्रू, उसको हम लो insert करते हैं, boring hole में, तो देखिए कैसे insert हो रहा है, आप देखिए, एक crane के थ्रू, इसको hanging किया गया, और धीरे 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 इस boring hole में, जहां पे हमारा boring hole है, देखिए, यही crane के थ्रू, आपका, यह crane के थ्रू, आपका नीचे जाएगा, धीरे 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 ड्रॉप करेगा, boring hole में, और जो boring hole किया है, वहां पे देखिए, धीरे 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 यह, पुरा insert हो रहा है, यह casing इसलिए डाला जाता है, ताकि जो भी हमारा reinforcement हो, यह जो reinforcement cage, reinforcement cage हमारा क्या है, अब casing डालने के बाद हम लोग reinforcement cage का काम करेंगे, जो भी हमारा drawing में, हमारा reinforcement detail जो दिया हुआ है, उस reinforcement detail के अनुसार हम लोग अपने banding, bar banding team को हम लोग क्या बोलेंगे, कि हमारा reinforcement cage develop करो, बनाओ, अब वो reinforcement case क्या करेंगे, आपका mechanically, आपका builded होगा, सा ring डाले जाएगा, ring आपका पूरा, ठीक उसी हिसाब से बनेगा, जो हमारे structure drawing हमारे client के तरफ से दिया गया है, अब वो reinforcement cage एक बाद बन जाएगा, फिर उसको बहुत हेवी होता है, reinforcement cage क्या होता है, बहुत हेवी है, तो उसको भी manually नहीं डाल कि हम लोग hydraulic crane के थुरू, ड्रॉ boring hole में drop करते हैं, तो next procedure है हमारा reinforcement cage को डालना, तो देखिए, यहाँ पर build it कैसे हो रहा है, कैसे build it किया जा रहा है, आप देखिए, यह bar binder जो है, वो कैसे आपका reinforcement cage बना रहा है, तो reinforcement cage बनाने का भी तरीका है, binding wire ना बांध के हम लोग जो भी drawing में दिया हुआ है, specification में दिया या नहीं आपको build it करना है, तो build it करेंगे, ठीक है, अगर जादा, जैसा foot over bridge में अगर जादा weight नहीं है, जादा वहाँ पे heavy load, live load नहीं लगने जा रहा है, तो वहाँ के ring हम लोग बांडिंग wire से भी बांध सकते हैं, लेकिन यह सारा चीज आपका दिया रहता है, drawing में, यह हम लोग जो मिटी निकाल के बाहर dump किये थे, उसी hole में अब इसको drill करेंगे, देखिए अब यह drill कर दिया गया है, insert हो चुका है, अब दीरे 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 अब यहाँ पर build it किया जा रहा है, यह build it किया जा रहा है, क्यों build it किया जा रहा है, क्योंकि concreteing build it करना इसलिए जरूर करने के लिए हम लोग build it करते हैं, build it करना आपका जो drawing में दिया रहाएगा, उसी हिसाब से हमें build it करना है, यह नहीं है कि binding wire से बाहना है, तो हम लोग build it कर देंगे, जो दिया रहाएगा drawing में उसकी हिसाब से हमें करना है, next देखिए, जब reinforcement kit चला जाएगा, उसके बाद से obviously हमारा next procedure, next step के आँगा concrete pour करेंगे, अब जो concrete pour करेंगे, तो जैसे हम लोग घर में, building में, housing project में देखते हैं, column में हम लोग concreting डाल देता हैं, ऐसे, manually डाल देते हैं, लेकिन यहाँ पर manually नहीं डालेंगे, manually क्यों नहीं डालेंगे, यह तो deep foundation है, manually डालेंगे, तो irregular pattern होते हु disturb हो जाएगा, तो इसलिए हम लोग एक concrete funnel tube लगाते हैं, termite tube बोलते हैं, तो वही concrete funnel जो termite tube होता है, वो डालते हैं, boring hole में, और फिर आपका transit mixture से उस पे हम लोग अपना concreting pour करते हैं, तो धीरे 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 जितने amount में आपको चाहिए, with regular interval of concreting, और with regular interval of compaction, concreting भी हो पूरा pile की concreting होगी, अब देखिए, यह हमारा धीरे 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 ना, यह आपका यह भी hydraulic jack से लगा, इसी को बोलते हैं, हम लोग concrete, termite tube, इसके through हम लोग देखिए, इसके through अब लोग डालेंगे, और यह जो pipe डाल रहे हैं, इसी pipe को हम लोग तर्माइट tube बोलते हैं, और funnel तो आपको मैंने दिखाया ही, अब यह pipe जो होता है, आपका small amount में धीरे धीरे concreting होगा pile में, तो देखिए, यह आपका hydraulic jack से कसा जा रहा है, उसको jack किया जा रहा है, यहाँ पे manually jack हो रहा है, और jack होने के बाद आप देखिए, यह धीरे से insert होगा, और transit mixture या concrete mixture के through, जो हमार pump के through, आपका pump pipe होता है, वो आके यहाँ पे connected होगा, और इसके through पूरा concreting होगा, यह जितनी भी boring hole हुए है, बोरिंग होने के बाद यह reinforcement cage होगे, अब देर देरे concrete pour हो रहा है, आप देख सकते हैं, यहाँ पे concrete pour हो रहा है, यहाँ पे transit mixture या concrete mixture के through, यहाँ पे concrete pour किया जा रह आपका disturbance का यह रहता है, रिस्क रहता है, जो spacing maintain, वो disturbance हो जाए, तो उसको बचाना होता है, उसको avoid करना होता है, इसलिए थोड़ा सा low intensity के through, हम लोग concrete funnel के through, हम लोग concreteing कर रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे देखिए, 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 दे pile foundation का bed label है, cut up label है, मतलब यहाँ तक तो pile foundation थोड़ा सा और 3-4-5 feet उपर तक लेते हैं, हमारे structure drawing में दिया रहता है, pile foundation अगर 10 meter है, तो उससे थोड़ा सा 3-4 feet और उपर हमारा pile foundation concreteing होता है, अब यहाँ पे जो यह चीज देख रहे हैं, आप यहाँ पे देखेंगे, कि यहाँ जो concreteing हुआ है, इसको न टैमर हैमिंग करके इसको न तोड़ के निकाल देते हैं, यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे pile foundation हमारा concreteing होने के बाद, यहाँ पे पूरा concrete जमा मतलब यहाँ उपर तक concreteing हमारा हुआ, और बाद में manually या mechanically कुछ height पे pile cut off label, इसको pile cut off label बोलते हैं, हम लोग इसको cut करके निकाल देते हैं, अब यह cutting जो करते हैं, यह आप manually भी कर सकते हैं, mechanically भी कर सकते हैं, तो यह दिया रहेगा drawing में, अब यह क्यों cut करते हैं, यह भी मैं बताना चाहूंगा, pile chipping, इस procedure को pile chipping बोलते हैं, कि जो concrete उपर, cut off label से 3-4-5 feet उपर तक जो आपको तोड़ के हटाना है, इस परकिरिया को हम लोग क्या बोलते हैं, pile chipping, pile chipping इसलिए important है, क्योंकि हमारा जो pile foundation में जो concrete पोर हुआ है, निचे कई सारे, मतब कई तरह के गंदगी हैं, जैसे पलोथीन सीट है, पलास्टिक है, बहुत सारे impurities रहता है, क्योंकि अब हम लोग तो निचे घुश के निकाल नहीं सकते हैं, तो aqua pressure के phenomenon से, aqua pressure phenomenon क्या होता है, जैसे bucket में पानी डाल दो, और उसमें कुछ गंदगी है, तो या तो निचे जम जाता है, या तो उपर आ जाता है, ठीक, वहीं aqua pressure का phenomenon यहां पे भी लागू होता है, तो जो भी गंदगी है पूरे pile में वह उपर के कुछ portion में आके इकठा हो जाता है, तो उसी impurities को निकालने के लिए हम लोग pile chipping करते हैं, उसको तोड़ के निकाल देते हैं, कुछ label का, मतलब cut-off label से उपर का जो भी pile का portion है, उसको remove करके निकाल देंगे, ध्यान रहे, सिर्फ concrete निकालते हैं, reinforcement नहीं निकाल होगा, तो देखिए कैसे आपका ये आपका प्रोसीजर होगा, अब देखिए यहां पे ना कैसे निकाला जा रहा है, ये आपका mechanically निकाला जा रहा है, हाला कि ये dismantling ये जो है, इसको तोड़ के हाथ से मतलब मैनुवली भी निकाल सकते हैं, ऐसा नहीं है कि मसीन से ही निका करता है कि क्लाइंट कैसे बोलता है, पाइल चीपिंग करने का, पाइल चीपिंग बहुत इंपोर्टेंट होता है, फिर से मैं बता रहा हूँ, ताकि निक्षे इंपुरिटीस मिक्स हुए हैं concrete के साथ, वो aqua pressure के phenomenon से उपर आके, इकठा जमा हो जाए, गैदर हो जाए, और आदम उसको तोड़के impurities को हटा दे, और impurities को देखे हटाया जा रहा है, और यहां पर जो reinforcement है, वो reinforcement वैसा कर वैसा रहेगा, तो उसको bend करके, फिर हम लोग पाइल कैप का जब reinforcement डालेंगे, क्योंकि पाइल कैप आपका इसी लेवल पर आएगा, तो पाइल कैप का जो reinforcement डाल सकती है, यह depend करता है कि client आपको कैसे बोल रहा है, dismantling आपका pile chipping करने का, कैसे तोड़ना है, ठीक है, pile chipping करने के बाद next procedure जो है, अब जो सरीया ऐसा दिख रहा है, उसको bend करके, उसको bend करके, आपका reinforcement डालेंगे pile cap का, तो next procedure है, pile capping का reinforcement align करने का, pile cap क्या होता है, क्यों important है, व pile cap, just pile के उपर होता है, जो आपका cut-off label आपने किया है, वहीं पर pile cap का arrangement करते है, peer जो होता है, peer मतलब pile cap के उपर का portion, कोई भी bridge पे load आता है, तो girdler पे आता है, girdler से आपका bearing plate पे जाता है, bearing plate से आपका peer पे आता है, और peer से आपका pile cap में आता है, फिर pile cap के थूरू, pile में जात तो pile cap इसलिए बनाए जाता है, ताकि direct load जो peer से आ रहा है, पुरे bridge का, वो direct pile पे hit ना करके pile cap में आए, और pile cap में आने के बाद, load की intensity कुछ कम होती है, traveling करा है, जितना traveling कराओगे load को, उतनी load की intensity कम होगी, उतनी आपकी structure सेफ होगी, और load को transfer कराना ज़रूरी है soil में, तो next द कि यहाँ पे न, एक, दो, तीन, चार, चार pile है, और चार pile का pile shipping करने के बाद reinforcement कुछ ऐसे करके bend कर दी है, अब यहाँ पे जो यह डाला गया है, यह cover block नीचे से concrete block डाला गया है, ताकि इसके उपर अब हमारा reinforcement mass जो होगा pile cap का वो बैठाएंगे, और उसके नीचे जो यह दे यह हमारा PCC है, PCC क्यों करेंगे, अब soil पे तो हम लो direct reinforcement नहीं डालेंगे न, pile cap का, इसलिए important होता है, कि जो cut-off label है, मतलब, जो आपका ground label है, जहाँ पे soil है, वहाँ पे पुरा अच्छे से PCC कर देंगे, और PCC के उपर हम लो यहाँ पे, देखे, concrete block डालके, आपको उसके उ होता है, और बीच में share लगा होता है, तो देखेंगे, हम लोग detail में देखेंगे, देखेंगे, यह reinforcement arrangement कैसे हो रहा है, यहाँ पे यह देखें, यह चारो तरप से हमारा जगा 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 पे concrete block डाला गया, अब यह जो दिखा जा रहा है, जो यह आ रहा है, यह सारे आपके reinforcement bottom mess है, main bar डाला, अब distribution bar डाला, distribution देखेंगे, यह आपका क्या आ गया, bottom mess आपका arrangement हो चुका है, अब इसके उपर हम लोग top reinforcement mess डालेंगे, और chair डालना इसलिए ज़रूरी है, बीच बीच में share देखेंगे, बीच बीच में share डाला गया है, आप देखेंगे, यह बीच बीच मे आपका यहाँ पे chair डाला गया है, यह chair डाला गया है, बीच बीच में, ऐसे, क्यों chair डालना ज़रूरी है, क्योंकि chair top mess और bottom mess को hold करके रखता है, आप देखेंगे, यहाँ पे chair, यहाँ पे chair, यहाँ पे chair, मकद 3-4 chair डाला गया है, chair इसलिए डाला जाता है, इसको chair बोलते है इसलिए top mess जो उपर से mess डालेंगे और जो नीचे से mess इसको hold पकड़ के रखेगा पकड़ के रखना ज़रूरी है नहीं तो वो क्या होगा concreting pressure के वज़े से हो सकता है नीचे वो with the time जैसे जैसे time interval बढ़ेगा दो साल चार साल बाद हो सकता है वो नीचे के तरफ आपका जुक्स जाए वो आपका एक तरीका से आपका ऐसे नीचे के तरफ जुकाओ को बचाने के लिए हम लोग chair डालते है next procedure हम लोग देखते हैं अब देखें bottom mess डल चुका है pile cap का अब आपका top mess डलेगा top mess कैसे डलेगा अब देखें और जब bottom mess डलेगा उसी के साथ पियर का भी हम लोग वर्टिकल बार का भी arrangement हम लोग align कर देते हैं अब देखें top mess कैसे डल रहा है अब देखने यह top mess डल चुका है top mess कैसे डल रहा है top mess bottom mess top mess और एक bar bending schedule करने के बाद हमें पता चलता है कि कितना estimation of आपका case है अब यह देखें साइट का हमारा visualization है देखें साइट पे हमारा pile capping का reinforcement arrangement कैसे हो रहा है कैसे हमारा bar benders यहाँ पर पुरा आपको पहले bottom mess बिचा रहे हैं फिर bottom mess में सबसे पहले main bar का align कर रहे है main bar डाल रहे है उसके उपर फिर distribution बार डालेंगे फिर उसके बाद चेयर डालेंगे चेयर डालने के बाद टॉप mess डालेंगे और उसी के साथ आपको vertical bars भी हम लो पीर का जो कि पीर का आपको vertical bars भी pile cap से connected रहेगा तो वहां से हम लोग उठाते हैं तो यह हमारा side का visualization है और देखिए जो यह वाला जो portion है जो आप यहाँ पर portion देखेंगे यह जो आपका reinforcement दिख रहा है यह वही reinforcement है जो pile chipping करके जो हम लोग pile chipping करके तोड़े थें और यह pile का reinforcement है pile का vertical bars है जो कि आपका pile cap के साथ pile cap के mess के साथ आपका lap होता है तो वहीं तोड़ने के बाद यह चीज ऐसा दिखेगा और यह pile cap के साथ ही आपका lap हो जाएगा उसी में concreting करते हैं नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं pile capping का visualization है site visualization देखे reinforcement arrangement कैसे हो रहा है कैसे हमारा bar vendors reinforcement arrangement कर रहे है pile cap का pile cap का reinforcement arrangement जब होगा उसी के साथ आपका vertical bars जो है peers का है वो भी pile cap के साथ ही हम लोग align कर देते हैं उसको हम लोग खड़ा कर देते हैं bar vendor बहुत ही बारिकी से बहुत ही मतलब measurement spacing सारा चीज ध्यान रखते हुए दो बार के बिच का distance क्या होगा उस center to center spacing को maintain करते हुए आपका pile cap का reinforcement arrangement की आपका mess बना रहा है इसको जाल बोलते हैं reinforcement इसको हम लोग जाल बोलते हैं देखिए हमारा pile cap का जाल बनके तयार है अब क्या करेंगे जब एक बार reinforcement cage बन जाएगा उसको बीच में देख रहा है बीच में क्या portion बीच में gap है तो यह सब chair के थुरू gap maintain किया अगर चेर नहीं लगाएंगे तो क्या होगा वो जुख जाएगा उपर का mess और निचे का mess उसका spacing जो maintain है वो disturb हो जाएगा इसलिए chair लगाते हैं ताकि hold करके रखे उपर का mess को और निचे का mess को top mess और bottom mess को hold करके रखे इसलिए हमनों चेर लगाते हैं तो चेर लगाने के का load direct pile में ना जाए तो एक mediating का काम करता है वो major amount of intensity of load pile cap अपने आप में लेता है और फिर वहां से intensity को load intensity को थोड़ा सा लोग करते हुए आपका pile में भेशता है और pile के थूरू soil में exhaust हो जाता है load तो आप देखिए ये हमारा structure drawing देख रहे हैं ये pile cap का structure drawing है ये top mess है और ये bottom mess से तो देखते हैं ये हमारा pile cap का structure drawing है इसी drawing के हिसाब से आपको execute करना है site पे जो बार benders जो होंगे वो ठीक इसी तरह हमारा arrangement करेंगा अब next pile cap के बाद हमारा next procedure है पीर का पीर क्या होता है ये भी vertical structure है जो की super structure जो होता है उसको connect करता है तो ये देखिए यहाँ पे यहाँ पे जो भी आपका पीर का reinforcement लगेगा ये भी drawing के हिसाब से लगेगा ये structure drawing में जो दिया है उसी के अनुसार लग रहा है और यहाँ पे चारो तरब से steel आपका MS steel form work है ये ये पूरा चारो तरब से hydraulic jack के थरू, jacking system के थरू ये चारो तरब से hold करेगा reinforcement, adjust suttering काम करेगा और इसमें फिर concreting होगा फिर ये concreting होके ये हमारा peer तेयार हो गया, अब जब peer तेयार हो गया तो उसके बाद हमारा bearing plate लगेगा और उसके बाद से girder लगेगा, girder हमारा super structure में आता है इसी drawing के arrangement के हिसाब से आप देखेंगे, ये ठीक यहीं drawing है, इसी drawing के हिसाब से आपका हमारा reinforcement लगेगा और ये सारा reinforcement आपका arrangement दिया हुआ है, क्या आपका किस हिसाब से आपका reinforcement लगेगा, तो peer में क्या reinforcement लगेगा, ये ठीक हमें structure drawing से मिलेगा और इसके हिसाब से bar minder आपका reinforcement arrange करेगा और फिर हमारा concreting होगा cast in situ होता है, मतलब cast at the site होता है, pre-casted नहीं होता है, peer हमेशा cast in situ यहाँ पे होता है वैसे बहुत तरह का जगह पे देखेंगे कि peer भी आपका cast in situ ना होके pre-casted भी है लेकिन इस system में हम लोग जो देख रहे हैं यह cast in situ है, next आगे बढ़ते हैं तो यह हमारा होने के बाद, अब देखिए यहाँ पे जो हमारा peer complete हो गया, peer जब complete होने के बाद next देखेंगे अब उपर का जो girder है, जिसमें हमारा traffic move होगा, वो girder दो तरका होता है वो girder दो तरका होता है, एक तो होता है pre-casted girder, जो कि कहीं दूसरे जब पर cast हुआ है, और hydraulic jack के थरू उठा के crane के थरू लाके place कर देता है, jacking system के थरू, ठीके, और एक girder होता है, जो आपका casting situ होता है दोनों girder मैंने यहाँ पर समझाएंगे, तो पहला girder है casting situ ना pre-casted, प्री-casted मिन्स होता है कहीं, दूसरे जब पर cast हो चुका है, और उसको लाके hydraulic jack के थरू उठा के, hydraulic crane के थरू lift करके, उसको लाके place कर देंगे देखें कैसे आपका यहाँ पर lifting हो रहा है, ठीक ऐसे ही, यह pre-casted girder है, जो कि super structure में आता है, यह girder आपका उपर जाके place हो जाएगा, और फिर वहाँ पर nut bolted होके, फिर हमारा यह तयार हो जाएगा traffic movement के लिए, इसमें क्या reinforcement लगेगा इस pre-casted girder में, यह सारे चीज drawing में दि करना है, तो उसमें reinforcement क्या होगा, concrete कि create का concrete होगा, mix design होगा, mix design होगा, तो mix design हमें तियार करेंगे, कितना mm का dia reinforcement use होगा, यह सारा आपका structure drawing में उपलब्ध होगा, और उसके हिसाब से हम लोग reinforcement arrangement करके pre-casted करेंगे, और फिर hydraulic can के थुरू हम लोग lift करके, वहाँ पर हम लोग जो pier है, उसके उपर pier cap पे जाके place कर देंगे, next यह हम समझारना चाहा रहे हैं आपको cast in situ pier, cast in situ आपका girder किस तरह से place होगा, कैसे हम लोग concreting करेंगे, वो इस video में आप देखेंगे, देखेंगे, अब क्या है यह हमारा, यह क्या हमारा pier तियार है, उपर हमारा suttering plate लग रहा है formwork plate लग रहा है, और यह सारा आपका panel लग रहा है, panel jack panel होता है, और यह jack panel different, आपका थोड़ा high specific type of suttering formwork है, यह लग गया, girder का suttering लग गया, और girder का suttering लगने के बाद आप reinforcement लग गया इसमें, reinforcement place किया जाएगा, drawing के हिसाब से, जो भी drawing में दिया रहेगा, और reinforcement जब एक प्ल place हो गया, नीचे से हमारा formwork तयार है, तो हमारा concrete pouring start होगा, concrete pouring कैसे होगा, आप देखें, यह concrete pouring हो रहा है, यह देखें, concrete pouring कैसे हो रहा है, तो यह जो concrete pouring होगा, with compaction, compaction भी चालू रहेगा, concreting भी होगा, इस procedure को हम लोग बोलते हैं, girder का cast in situ girder है, मतलब girder आपका super structure part है, यह site पे ही location, मतलब at the cross section ही हमारा concrete pouring हो रहा है, और heavy structure, आपका heavy formwork यूज होता है, यहाँ पे, आपका MS steel formwork, jack, different jack, lag के थुरू, आपका यह procedure complete होता है, एक मैंने site का visualization यहाँ पे add किया है, देखें, यह जो है, हमारा यहाँ पे जो portion है, यह portion हमारा peer है, यह peer cap है, और यहाँ पे जो यह cast in situ girder होने जा रहा है, जो कि यहाँ पे cast, यहाँ पे पूरा आपका channel लग गया है, और यहाँ पे cast in the site होगा, मतलब वहीं पे cross section पे concrete को pour किया जाएगा, और 14 दिन बाद, 28 दिन बाद, जो भी आपका suttering period time है, removal of the suttering time है, उसको remove करके, आपका, हम लोग open for the moment of the traffic, हम लोग यह procedure है, आपका bridge बनाने का, road bridge flyover बनाने का, यह procedure step by step आपको याद रखना होगा, कि सबसे पहले हमारा boring हो रहा है, pile boring किया गया, pile boring के बाद हमने next procedure क्या किया, termite आपका जो bentonite polymer mix है, उसको liquid के form में हमने boring hole में डाला, क्यों डाला, ताकि soil intact रहे, hard रहे, soil disturb ना करे हमारा core execution part को next इसके बाद हमने क्या किया, हमने एक measurement किया, measurement मतलब नीचे हम लोग एक sonic measurement logical, आपका sonic logical measurement test होता है, high frequency का तार हम लोग नीचे insert करते हैं, और reinforcement के साथ attach करते हैं, और उपर device लगा होता है, concreting होने के बाद वो क्या है device से, उस device में बताएगा कि नीचे concreting हो रहा है, तो सही से हो रहा है, या नहीं हो रहा है, compaction सही है कि नहीं है, factor सही है कि नहीं, जो pile का dia है, वो सही है कि नहीं, उसके बाद हमने क्या देखा, उपर pile chipping कर रहा है, pile execute होने के बाद, उपर कुछ cut-off label पे pile का concrete को तोड़ की हटा रहे हैं, इसलिए ताकि pile के नीचे जो impurities है, वो impurities को remove क किया जाए, aqua pressure के phenomenon से, pile chipping करने के बाद, आपका reinforcement pile का vertical align रहेगा, उसको पर हमलब pile cap कर रहे है, pile cap का reinforcement, top mess, bottom mess, बीच में chair लगा रहे है, सब को lab करते हुए, सब को joint करते हुए, concreting करेंगे, और pile cap का जब reinforcement डालेंगे, उसी समय, peer का reinforcement align कर देते हैं, उपर हम लोग खड़ा कर पर देते हैं, फिर peer का reinforcement align होने के बाद, ring ring बंदने के बाद, यह सब cast in situ, मतलब prefabrication ना होके, fabrication at the site हो रहा है, तो वहीं पर site पर fabrication, मतलब वहीं पर site पर सरीया बंद रहा है, और हे भी form work लगा के, उसको concreting कर दिया गया, हमारा peer or peer cap complete हो गया, और उसके उपर super structure part, super structure part मतलब GERD, तो GERD दो तरीका का होता है, pre-casted होता है, और एक cast in situ होता है, तो यह जो भी आपको client बोलेगा, उस हिसाब से आपको करना पड़ेगा, तो यह हमारा session complete हुआ, आसा करता हूँ, यह session आपको बहुत ही अच्छे तरीका से समझ में आया होगा, और अगर आपको यह session अच बेलो civil engineers के साथ, और जब आप subscribe करें तो बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले, बेल आइकन प्रेस कीजेगा, तभी stack पर information आपके पास notification जाएगा.